बोलेवुड में कई विश्यों पर फिल्म बनती हैं, रोमांस, कॉमेडी, एक्शन का तर्का लगा कर फिल्म में कर नई कहानी मना कर दर्शकों को परोस्ट देते हैं स्कूल कॉलेज लाइफ से लेकर प्यार मोहबबत तक के पाठ हमें फिल्मों के जरिये पढ़ाय जा चुके हैं कहीं हीरो हीरोईन लाइब्ररी में रोमांस करते दिखते हैं तो कभी कैंटीन के लड़ाई को फिल्मों में उतारा जाता है टीचर और स्टूडेंट्स के भी रिष्टे पर कई फिल्में बन चुकी है टीचर्स देखे मुखे पर एक नजर डालते हैं उन एक ट्रेसे इस पर जो नोयों ने परदे पर टीचर के किरदार को यादगार बनाया सुशमिता सेन औन स्क्रीन टीचर के किरदारों की बात हो तो सबसे पहले Miss Universe रही एक ट्रेस सुशमिता सेन का नाम याद आता है शारुक खान स्टार फिल्म में हूँन 2004 में सुशमिता ने केमिस्ट्री टीचर का किरदार निभाया टीजर के तोड़ पर सुश्मिता इतनी ग्लैमरस लगी कि उनकी खूबसूरती पर शाहरुक सहित सभी दर्शक कायल हो गए ये फिल्म उनके करियर की बेस्ट फिल्म साबित हुई इसमें सुश्मिता द्वारा पहनी गई साड़ी तो उस वक्त फैशन स्टेट में बन गई थी चितरांगदा सिंग, अक्षे कुमार और जॉन अबराहिम की फिल्म देसीब वायज में एक ट्रेस चितरांगदा सिंग की इंट्री को भूल पाना मुश्किल है फिल्म में उन्होंने एक सुपर होट मैक्रो एकोनोमिक्स प्रोफेसर का किरदार निभाया फिल्म में चितरांगदा का किरदार इतना ग्लैमरस था कि क्लासरों में बैठे स्टूडेंस पढ़ाई पर नहीं केवल उन पर फोकस करते थे ऐसे में अक्षे कुमार भी उनकी अदाओं के दीवाने हो गए रील लाइफ की तरहें रील लाइफ में भी हमारे स्कूल या कॉलेज में एक नएक ऐसी टीचर जरूर होती है जिनकी क्लास में स्टूडेंस खास कर लड़कों की अटेंडेंस फुल होती है करीना कपूर टीचर्स की बात हो और करीना का जिक्र नहों ऐसा हो ही नहीं सकता करीना कपूर ने कुर्बान 2009 में एक दिली युनिवर्स अटी की प्रोफेसर का किरदार निभाया ग्लैमरस ना होकर उनका यह लुक काफी देसी था जिसे दर्शकों द्वारा काफी पसंद किया गया विद्या बालन 2011 में आई विद्या बालन की फिल्म दिडर्टी पिक्चर भलकौन भूल सकता है फिल्म में बोल्डनेज का तर का लगाने वाली विद्या उलाला गाने में एक सेक्सी टीचर के और पर दिखती है गानी मुखरजी 2006 में रिलीज फिल्म कभी अलविदान न कहना में रानी मुखरजी ने एक प्राइमरी टीचर का किरदार ने भाया हाला कि फिल्म में वे क्लासरूम से कहीं ज्यादा वक्त शाहरोख खान के साथ बिताती दिखी लेकिन दश्रकों ने उनके फैशन स्टेट में इंट को जरूर नोटिस और फॉलो किया था